हेलो दोस्तों दोस्तों मेरा नाम है विकास कुमार और आप देख रहे हैं VRK solar. दोस्तों इस वीडियो में हम बताएंगे कि जो लग्स का जो क्रिम्पिंग होता है ना, वो प्रॉपर कैसे होता है स्टेप बाय स्टेप, वो मैं एक एक करके इसमें बताऊंगा वीडियो के साथ। तो चलते हैं वीडियो को मैं अब स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले आपको बता दूँ, यहाँ पे जो है ना 3.5 कोर का 3.5 कोर का 150 स्क्वायर एम एम का आर्मर केबल है यहाँ पे। और इसमें जो है लग्स जो है 3.5 कोर जैसे बोलेंगे तो लग्स दो टाइप का लगेगा। जो 150 स्क्वायर एम एम का केबल है तो 150 स्क्वायर एम एम का लगेगा तीन, और एक जो है ना 95 स्क्वायर का लग आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आर्मर का केबल है, एल्यूमिनियम का केबल है, तो यहाँ पे लग भी एल्यूमिनियम का लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं नेक्स्ट यहाँ पे। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, लग्स जो है ना उसको मेजरमेंट कर लेना और उस हिसाब से यहाँ पे इसको नाइफ के द्वारा कट कर लेना, ठीक है। उसको कट करके और वहाँ से ये निकाल देना है, और निकालने के बाद इस प्रकार से जो है ना लग डाल देना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लग डालने के लिए जैसे वहाँ पे निकाल दें तो यहाँ पे लग डाल देंगे, और लग डालने के बाद इसको प्रेस करना पड़ता है थोड़ा, आप या हथौड़ा से या कोई लकड़ी से यहाँ पे ठोक करके इसको प्रॉपर इसमें फिट कर देना, ठीक है, ताकि ये फिट हो जाए और उसके बाद आपको ये इशू ना हो और ये निकलने का चांसेस नहीं, क्योंकि अंदर तक जितना जितना इसको आराम से अंदर तक सेट होगा उतना ये प्रॉपर क्रिम्पिंग भी होगा और निकलने का कम चांसेस रहता है, ठीक है ना। तो ये अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे उसको लगा निकाल करके और हमने लक्स डाल दिए। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये चेक भी कर सकते हैं, यहाँ पे गैप भी नहीं है, ठीक है। और गैप बनता है तो इसको और प्रॉपर इसको अंदर ऊपर से ठोक करके और फिर इसके अंदर आप डाल सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पे जो है टोटल 24 लग्स लगाना था, जो कि चार केबल था। चार केबल में एक्चुअली इसमें छः जो है 95 का लगाया हूँ, 95 का लग्स लगाया हूँ, और जो है अठारह जो है 150 का लग्स लगाया हूँ। सभी एल्युमिनियम लग है, क्योंकि आपको पहले ही बताया कि केबल जो है 3.5 कोर का है, ये 4 कोर का कोल केबल नहीं है। 3.5 का मतलब ये हो गया जो एक केबल में जो है ना, एक केबल जब आते हैं तो उसमें चार रन रहता है, जिसमें तीन रन जो है ना एक 150 का वन एक साइज का रहता है और एक जो है हाफ का रहता है, ठीक है। उसके बाद आपको क्रिम्पिंग टूल्स कुछ इस प्रकार से रहता है। क्रिम्पिंग टूल्स में आपको उस हिसाब से सेट करना है, जैसे 150 का केबल है तो 150 का इसमें जो किट लगेगा और एक 95 का किट लगेगा, क्योंकि लग का साइज और केबल का साइज और किट जो आप क्रिम्पिंग करते हैं वो तीनों का एक ही एक साइज यूज करना है। जैसे 95 के लिए जो 3.5 है ना, तो 5 में ब्लैक वाला जो है तो हाफ रहता है, तो उसमें 95 का यूज करना है, लग्स भी और क्रिम्पिंग करते भी किट भी, ठीक है ना। और 150 के लिए आपको जो है ना 150 का लग्स यूज करना है, और उसके बाद किट भी जो है ना क्रिम्पिंग टाइम वहाँ पे भी 150 यूज होगा, ठीक है। तो अभी हम ब्लैक यूज, ब्लैक से ब्लैक वाले को क्रिम्पिंग कर रहे हैं, प्रॉपर उसको सेट कर दिए थे। सेट करने के बाद यहाँ पे क्रिम्पिंग करना है, ठीक है ना। इस हिसाब से आप क्रिम्पिंग कर सकते हैं। या नीचे हम देखेंगे जो छोटा सा एक राउंड करके है इस उंगली के पास, हम देखिए छोटा सा है, जब आप क्रिम्पिंग करेंगे तो इसको घुमाएंगे, थोड़ा सा घुमाएंगे तो देखेंगे, इसको खोलेंगे तो ऑटोमेटिक ये ढीला हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको नेक्स्ट करना है। ऐसे आपको एक लक्स में मिनिमम दो, मैक्सिमम तीन आप क्रिम्पिंग कर सकते हैं, तीन बार, तीन जगह, मतलब एक दो तीन। देख सकते हैं ऊपर में येलो वाला में जो हुआ है 150 वाला में, उसमें हमने तीन जगह किया, ठीक है। इसी को, इसी हिसाब से आपको सभी को क्रिम्पिंग कर लेना है। क्रिम्पिंग जब हो जाएगा तो इसमें जो क्रिम्पिंग करेंगे तो ये प्रेस होता है, और प्रेस होने के बाद देखेंगे ना बाहरी हिस्सा जो है ना इससे निकला हुआ है, ठीक है। तो इसको ना इसके ऊपर जो क्रिम्पिंग किया है लक्स का जितना भाग है क्रिम्पिंग वाला, उस पर स्लीव्स या आप इंसुलेशन टेप डाल सकते हैं, इलेक्ट्रिकल टेप जो होते हैं, क्योंकि ये एरिया खुला रहने से क्या हो सकता है, अगर कुछ हो सकता है इसमें, जैसे केबल चिपक जाए या कुछ हो जाएगा, क्योंकि प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, इसलिए वहाँ पे इंसुलेशन के लिए स्लीव्स या इंसुलेशन टेप डाल दिए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद उससे पहले जो है क्रिम्पिंग जैसे हमने यहाँ पे किए थे, तो ये क्रिम्पिंग करने से पहले देखिए ये जो भाग है ना थोड़ा निकल जाता है, तो इसको ना रबिंग कर देना है, ठीक है। रबिंग करने के लिए आप ग्राइंडर भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस एरिया को जैसे आप रबिंग करने तो ये स्मूथ हो जाएगा। स्मूथ इसलिए बनाना है क्योंकि इस पर जो स्लीव्स चढ़ाना है ना, जो स्लीव्स चढ़ाना रहता है ना, स्लीव्स या इंसुलेशन टेप डालेंगे तो ये कट होने का चांसेस नहीं रहता है, इंसुलेशन प्रॉपर रहता है, ठीक है। इसलिए इसको बफिंग कर देना है ताकि ये स्लीव्स उस पर या इलेक्ट्रिकल टेप जो है ना वो प्रॉपर यहाँ पे सेट हो जाए और कटे नहीं, ठीक है। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो बफिंग करना है, और बफिंग करने के बाद फिर मैं दिखा देता हूँ कि ये कितना ये हो गया है, स्मूथ हो जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमने ग्राइंडर से ही बोले कि बफिंग कर सकते हैं। वैसे आप जो एक रॉड होता है उससे भी आप इसको रबिंग कर सकते हैं, लेकिन ग्राइंडर से करेंगे तो प्रॉपर होता है, थोड़ा जल्दी में हो जाता है, ठीक है। तो ये हमने सभी लग्स की जितना भी क्रिम्पिंग किए हैं सभी पे हमने ये पूरा प्रॉपर से इसको रबिंग कर दिया, ठीक है। रबिंग करने के बाद इसको मैं अभी चेक करके बताता हूँ। इस पर देखेंगे पूरा स्मूथ है, और अब जो इस पर स्लीव्स या इलेक्ट्रिकल टेप डालेंगे तो ये कट नहीं होगा जब हम काम करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे उसके बाद जो है, इसके बाद आपने क्या किया, पहले कट करके लग्स डाले, उसके बाद उस प्रॉपर लग्स को सेट किए, उसके बाद यहाँ पे क्रिम्पिंग कर दिए। क्रिम्पिंग करने के बाद इसको रबिंग कर दिए, उसके बाद आपको इंसुलेशन टेप डालना है तो इंसुलेशन टेप डाल दीजिए, नहीं तो आप हीट गन है आपके पास तो यहाँ पे स्लीव्स डाल करके हीट गन डाल दीजिए, ठीक है। स्लीव्स है तो स्लीव्स लगा करके हीट गन यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो क्रिम्पिंग से रिलेटेड आपको अगर क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट कीजिए। Thank you दोस्तों, जय हिंद।